क्या आपको पता है कि जब नई नई गाड़ी की इनोवेशंस हो रही थी तो मैक्सिमम लोग उस वक्त भी घोड़े ही यूज़ करते थे। उस वक्त 1800s में यूनाइटेड किंगडम ने एक लॉ पास किया, जिसे कहा गया रेड फ्लैग ट्रैफ़िक लॉ, जिसके अकॉर्डिंग कोई भी गाड़ी चलाने के लिए वन कम से कम तीन लोगों को कार में होना मैंडेटरी था, जिसमें से एक ड्राइवर होगा और उसके साथ बैठेगा उसका कार मैकेनिक। टू, जो तीसरा आदमी है वो ऑटोमोबाइल से सिक्स फीट आगे चलेगा रेड फ्लैग लेके, ताकि उन सब घोड़े चलाने वालों को पता चलता रहे कि सामने से ऑटोमोबाइल्स आ रही हैं। सबसे इंटरेस्टिंग लॉ तो पेंसिल्वेनिया ने 1896 में बताया था कि अगर किसी भी घोड़े के साथ कोई गाड़ी टच भी होती है तो वन इमीडिएटली गाड़ी रोक देना, टू पूरी गाड़ी डिसअसेंबल कर देना, यानी उसे इंडिविजुअल पार्ट्स में खोल देना, और थ्री गाड़ी के सारे खुले पार्ट्स को उठाकर किसी पेड़ या बुशेस के पीछे छुपा देना। I know हमें से बहुत से लोग इस लॉस पर हंस रहे होंगे, पर आप कमेंट करके बताइए कि उस वक्त के अकॉर्डिंग ये लॉस ठीक थे या नहीं। जय हिंद।